अते इंद्रिय सुख मतलब इंद्रियों से परे का सुख मन बुद्धी से भी परे का सुख क्योंकि मन और बुद्धी संस्कार सब कुछ माया से बनाएं तो माया में सच्चा सुख नहीं है तो यहां क्या कहा है यदि किसी का मन अनंत और सर्वव्यापी हो जाए तो आनंद भी असीम होगा बहुत बहुत गहरी बात जब कोई यक्ति पूरे विश्व के कल्यान के बारे में सोचता है तब उसका जो आनंद है या उसकी आत्मा का जो चेतना का लेवल है वो बढ़ जात करता है और अनंत सुख को वो प्राप्त करता है तो परमात्मा अर्थाज परमात्मा को ही सत्चित आनंद कहा जाता है देखो परमात्मा को ही सत्चित आनंद स्वरुप कहा जाता है तो बापुजी हमेसे क्या बोलता है कि तुम बेहत की परम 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 आत्मा महान आत्मा हो दिव्यात्मा हो जाकरता तो वही जो इस रहस्य को जान लेता है वही सच्चित आनंद स्वरूप बन जाता है वही बेहत की परम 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 आत्मा ही इस सत्चित और आनंद का स्वरूप बन जाती है प्राप्त करने की बात नहीं वो खुद ही है अनंत तो मैं खुद यह आपको बता होना चाहिए सत्चितानन मेरे खुद का ही स्वरूप है इसलिए परमात्मा को सच्चितानन कहा गया है क्योंकि परमात्मा ही संपूर्ण सत्य है संपूर्ण चेतना है संपूर्ण सुख है केवल मनुस्य ही सच्चितानन को प्राप्त कर सकता है अन्यजीव नह कि चौरा सिल्ला कि उनी में मनुष्य के पास कर्म करने का अधिकार है और जो स्रेश्ट कर्म करता है वो इस इस रूप को भी पा लेता है और जक् Leniny साथ. है अल्द फिर्म, और जोड को आद है बने का इस आंधा इस बसक्राम करें का आद ससे आम अगनल सोच भी मुक्षा भी हग है अंधा करने का आठ आड कररों स्कुराक हैं था थाद यहाया खा करो मकृ अन्या ठाट्रेफी करको भी टेया थाण χ्स्राट भाि